Hello friends, welcome to my YouTube channel. I am Arbaz. Please मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि यहाँ पे जो रोज़ वीडियो अपलोड हो रहे हैं वो आप तक तुरंत पहुँच सके। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 1.6 का क्वेश्चन नंबर 1। इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले प्लीज़ आप इंट्रोडक्शन वीडियो 1.6 का देख लीजिए ताकि एक्सरसाइज के क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन को समझते हैं। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। फाइंड, आपको फाइंड करना है, यहाँ पे जो दिया हुआ नंबर ना इसको फाइंड करना है, मीन्स इसको सॉल्व करके जो फाइनल आंसर आएगा ना वही आपको फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे वो यहाँ पे ही बताऊंगा। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो फॉर्मूला यूज होगा ना उसको मैंने लिखा यहाँ पे है, a raise to the power m का whole power n is equal to a, यहाँ पे जो पावर है ना एम का होल पावर एन, ये लोग दोनों आपस में मल्टीप्लाई में हो जाता है, a raise to the power m into n। और यहाँ पे जो नीचे में है ना इसको कहते हैं बेस, और ये आपका हो गया एक्सपोनेंट। उसी चीज को मैंने लिखा है, ए आपका क्या है बेस, बी आपका क्या है एक्सपोनेंट, और ये पूरे का कॉम्बिनेशन आपका कहलाता है पावर। ठीक है, अब चलिए हम लोग फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। आपका फर्स्ट पार्ट है 64 का पावर वन अपॉन टू। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले जो नीचे बेस में आपका 64 है ना, इसका आपको फैक्टर करना होगा। तो सबसे पहले इसको फैक्टर कीजिएगा हर एक क्वेश्चन में। तो 64 का फैक्टर करते हैं, तो चलिए करते हैं। टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, कैरी वन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर। अब काउंट कीजिए टू कितने टाइम्स है, one two three four five six, six time है। तो यहाँ पे लिख सकता हूँ ना two into two into two into two into two into two, one two three four five six time है, इसका whole power one upon two. अब ये सिक्स टाइम है तो लिख सकते हैं इसको टू का two raise to the power six का होल पावर ऊपर में क्या है वन अपॉन टू। अब देखिए ये फॉर्मूला में आपका सेट हो गया है, a raise to the power m का whole power n is equal to क्या होता है ए का पावर एम इंटू एन। तो यहाँ लिख सकता हूँ ना, देखिए उसी प्रकार से two raise to the power six का whole power one upon two, तो इसको लिख सकता हूँ टू, अब ये लोग दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्स इंटू वन अपॉन टू। अब देखिए ये कैंसिल आउट होगा, ये टू का टेबल है, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, यहाँ पे क्या है आपका टू का पावर थ्री है ना। अब देखिए यहाँ पे ये आंसर नहीं हुआ, इसको पूरा आप तोड़ दीजिए, तो इसको लिख सकते हैं two into two into two, two two ज़ा फोर, टू ज़ा एट, ये आपका हो गया रिक्वायर्ड आंसर। यहीं तक करना था। अब चलिए फर्स्ट का सेकेंड पार्ट को सॉल्व करते हैं।
सेकेंड पार्ट है आपका thirty two raise to the power one upon five. फिर क्या करना है, यहाँ पे जो बेस है थर्टी टू इसका फैक्टर बनाना है। चलिए सबसे पहले इसको करते हैं थर्टी टू। यहाँ पे चलिए टू वन ज़ा टू, कैरी वन ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, सॉरी टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर। अब देखिए टू कितने टाइम्स है, one two three four five times है, तो इसको लिख सकता हूँ two into two into two into two into two, one two three four five times है। और इसका होल पावर पहले से क्या है, वन अपॉन फाइव। अब आप इसे फिर से मल्टीप्लाई करोगे ना थर्टी टू ही आएगा। तो यहाँ पे लिख सकता हूँ टू का two raise to the power five, क्योंकि टू कितने टाइम्स है, five times, one two three four five times है। और पहले से इसका होल पावर क्या था, वन अपॉन फाइव। अब देखिए ये किस फॉर्मूला में आ गया, a raise to the power m का whole power n is equal to a to the power m into n. तो इसको लिख सकता हूँ उसी प्रकार से ना, टू का power five into one upon five. अब ये फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, अब क्या आया यहाँ पे आंसर टू, यही आपका हो गया रिक्वायर्ड आंसर। चलिए अब हम लोग थर्ड पार्ट को हम लोग सॉल्व करते हैं। थर्ड पार्ट है आपका 125 raise to the power one upon three. क्या करना है देखिए यहाँ पे सबसे पहले इसका फैक्टर बनाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 125। चलिए इसको फैक्टर बनाइएगा तो यहाँ कितने के टेबल में जाएगा, फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, कैरी टू, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। तो ये फाइव कितने टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, तो यहाँ पे लिख सकता हूँ ना five into five into five. और पहले से होल पावर कितना है, वन अपॉन थ्री। अब देखिए इसको लिख सकता हूँ ना फाइव के ऊपर में थ्री है ना, क्योंकि फाइव आपका थ्री टाइम्स है। अब पहले से कितना था, वन अपॉन थ्री। अब ये कौन से फॉर्मूला में आ गया, ए का पावर एम का होल पावर एन, अभी बता ए का पावर एम इंटू एन होता है, है ना। तो यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, five three into one upon three, क्योंकि ये लोग दोनों आपस में क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। देखिए अब यहाँ थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, तो आंसर क्या आया फाइव। ये आपका हो गया रिक्वायर्ड आंसर। अभी भी कोई डाउट हो या फिर नहीं समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, और हमारा चैनल पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you.